नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने YouTube channel Asha study पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक होगा, पिछले वीडियो में आप लोगों ने देखा था बंगाल के गवर्नर और गवर्नर जनरल के बारे में मैंने चर्चा किया था। आज हम चर्चा करने वाले हैं दोस्तों भारत के गवर्नर जनरल एवं वायसराय से संबंधित महत्वपूर्ण घटनाएं। तो उम्मीद करता हूं यहां से बनने वाले ऑब्जेक्टिव आपको मिलेंगे। पहले कुछ हम महत्वपूर्ण वायसराय को देखते हैं, फिर इसके बाद कुछ अन्य महत्वपूर्ण वायसरायों को भी नोट करके देखेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। अगर हमसे क्वेश्चन पूछा जाता है भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, तो पहला क्वेश्चन ही आपका बनेगा लॉर्ड विलियम बेंटिंक, जिनका समय रहा आपका 1828 से लेकर 35 तक रहे। पहला पॉइंट लिखा भी है, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बना, यानी क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन बने, तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक। यह क्वेश्चन अगर आपसे पूछ लेता है बंगाल के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे, तो भी आंसर आपका यही हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण कार्य में हम बात करें इनका, तो अठारह में सती प्रथा का अंत किया इन्होंने। आप सभी ने राजा राम मोहन राय के बारे में सुन रखा है, या सामाजिक सुधार आंदोलन में हम चर्चा करेंगे राजा राम मोहन राय के बारे में। उनके सहयोग से इन्होंने क्या किया था, लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने सती प्रथा पर रोक लगा दी थी। और सती प्रथा को आप सभी भली भूति जानते हैं, और अगर नहीं भी जानते हैं तो जब हम राजा राम मोहन राय की वीडियो अपलोड करेंगे तो उसमें सती प्रथा के बारे में चर्चा की जाएगी। नेक्स्ट दोस्तों हम बात करें दूसरा, 1830 में कर्नल स्टिलमैन की सहायता से ठगी प्रथा का अंत किया। तो ये दोनों ही महत्वपूर्ण हैं, सती प्रथा भी पूछा जाता है, ठगी प्रथा भी पूछा जाता है। नेक्स्ट बात करें तो 1830 में मेडिकल कॉलेज की कलकत्ता में स्थापना किया। 1835 में शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी, यानी शिक्षा अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया, ये भी याद रखना है आपको। सरकारी सेवाओं में भेदभाव का अंत किया। तो इनके महत्वपूर्ण कार्यों के अगर बारे में हम बात करें दोस्तों, तो पहला आता है भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन बने, लॉर्ड विलियम बेंटिंक, जिनका समय 1828 से लेकर 35 तक रहा, जिसमें कुछ समय इन्होंने बंगाल के गवर्नर जनरल के रूप में बिताए थे और कुछ समय भारत के गवर्नर जनरल के रूप में बिताए, जिसमें से महत्वपूर्ण कार्यों में अठारह में सती प्रथा का अंत किया, 1830 में ठगी प्रथा का अंत किया, 1830 में मेडिकल कॉलेज की कलकत्ता में स्थापना की, 1835 में अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया, सरकारी सेवाओं में भेदभाव का अंत किया। नेक्स्ट दोस्तों चर्चा करते हैं चार्ल्स मेटकॉफ 1835 से 36 तक रहे। इन्होंने क्या किया, समाचार पत्रों से प्रतिबंध हटाया, इन्हें भारतीय प्रेस मुक्तिदाता के रूप में जाना जाता है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, भारतीय प्रेस मुक्तिदाता किसे कहते हैं? तो चार्ल्स मेटकॉफ को, क्योंकि इन्होंने भारत में समाचार पत्रों से प्रतिबंध को हटाया था। नेक्स्ट चर्चा करें दोस्तों, लॉर्ड ऑकलैंड 1836 से 42 तक रहे, जिन्होंने शेरशाह सूरी के बारे में मैंने चर्चा किया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप मुगल काल में जाकर वीडियो को उसको देख सकते हैं। शेरशाह सूरी ने अपने नाम पे शेरशाह सूरी मार्ग की स्थापना की थी, फिर बाद में उसी नाम को इन्होंने बदल कर ग्रांड टैंक रोड यानी जीटी रोड के नाम से जाना जाता है। कई बार प्रश्न पूछा भी जाता है जीटी रोड किसने बनवाया, तो शेरशाह सूरी ने। तो वो जीटी रोड का नाम किसने दिया था? तो जीटी रोड का नाम जो था वो लॉर्ड ऑकलैंड ने दिया था, जिसे शुरुआत में शेरशाह सूरी मार्ग के नाम से जाना जाता था, आज वो जीटी रोड के नाम से जाना जाता है। मैंने शेरशाह सूरी के यूनिट में चर्चा किया है, आपने अगर शेरशाह सूरी का वीडियो नहीं देखा है तो आप वहां पे उसको देख सकते हैं प्लेलिस्ट में शेरशाह सूरी सर्च करके। नेक्स्ट दोस्तों चर्चा करें, लॉर्ड हार्डिंग 1844 से 48 तक रहे। नर बलि प्रथा पर रोक लगाई या समाप्त किया। जैसे पहले आप लोग देखते थे राजा महाराजा नर बलि करते थे या इस तरीके से बहुत सारी बलि देने का प्रथा थी, उसका इन्होंने रोक लगाया था। Next Lord Dalhousie very very important हैं, बार बार प्रश्न पूछा जाता है। 1848 से 56 के मध्य में रहे। पहला इनका महत्वपूर्ण कार्य भारत में रेलवे का संचालन, यानी भारत में पहली बार रेल की शुरुआत इन्होंने करी थी। अठारह में रेलवे का प्रारंभ किया। जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूं आप सभी को कि भारत में रेलवे की शुरुआत लॉर्ड डलहौजी के समय अठारह में बम्बई में, बम्बई से थाने 34 किलोमीटर के मध्य में चलाई गई थी। तो ये प्रश्न आपको ध्यान रखना होगा, भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई थी? तो अठारह में हुई थी। किसने कराया था? लॉर्ड डलहौजी ने। कहाँ से हुई थी? तो वो हो जाएगा आपका बम्बई या मुंबई, जो भी ऑप्शन वहाँ देता है। नेक्स्ट दोस्तों चर्चा करें, अठारह में डाक टिकट का प्रचलन करवाया। अठारह में प्रथम विद्युत तार सेवा शुरू की, जो कलकत्ता से आगरा के बीच में चलाया था। नेक्स्ट, हड़प नीति या व्यापक के सिद्धांत को लागू किया था। ये ध्यान देना होगा, हड़प नीति बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है, हड़प नीति किसने चलाई थी? तो ये आपके हो जाते हैं लॉर्ड डलहौजी। ये क्या करता था, वे सारे रजवाड़े जो कमजोर पड़ जाते थे या जो सत्ता को सही से नहीं संभाल पाते थे, उन पर क्या करता था, अपना अधिकार कर लेता था, यानी उसे विलय कर लेता था, मिला लेता था। इसी को हड़प नीति के नाम से जाना जाता है, या फिर उसी को हम कहते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, यानी राज विलय नीति को भी इसी नाम से जाना जाता है। तो कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, हड़प नीति या व्यापगत नीति या राज विलय नीति किसने चलाया था? तो आपका आंसर हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी ने। नेक्स्ट दोस्तों चर्चा करते हैं लॉर्ड कैनिंग के बारे में। 1856 से लेकर बासठ तक रहे। इनके समय में यह कंपनी का अंतिम गवर्नर जनरल एवं भारत का प्रथम वायसराय बना। यानी इसी के समय में 1833 के अठारह सौ सत्तावन का जो संग्राम होता है आपका, विद्रोह के बाद अंग्रेजों का पूर्णतया अधिकार हो जाता है और ये क्या करते हैं, वायसराय पद नियुक्त कर देते हैं, यानी राजा के अधीन कार्य क्राउन की स्थापना कर देते हैं। तब ये अपना क्या है, भारत के गवर्नर जनरल का पद समाप्त करके किस नाम से बना दिया जाता है, भारत के वायसराय के रूप में। तो क्वेश्चन पूछता है अगर आपसे, भारत के प्रथम वायसराय कौन बने, तो आपके लॉर्ड कैनिंग हो जाएँगे। यानी यहाँ से आपका क्या होता है, गवर्नर जनरल का पद समाप्त हो जाता है और वायसराय का पद बन जाता है। इसमें महत्वपूर्ण भूमिका बात करें अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, मैं इसके बारे में चर्चा कर चुका हूँ। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह यानी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नाम से प्लेलिस्ट में आप जाएं, वहां पर वीडियो बना हुआ है क्या क्या कंडीशन थी उसकी। नेक्स्ट, अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह की शुरुआत की। अठारह सौ अट्ठावन में महारानी विक्टोरिया को भारत की सम्राज्ञी घोषित किया गया, यानी पूर्णतया भारत के सारे कार्यों पर महारानी विक्टोरिया का अधिकार हो गया, यानी उनके घोषणा के अनुसार ही भारत में कार्य पद्धति कार्य करने लगी। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन बम्बई, कलकत्ता, मद्रास में विश्वविद्यालय की स्थापना की। अठारह सौ सड़सठ बम्बई, कलकत्ता, मद्रास में एक एक उच्च न्यायालय की स्थापना की। और जो डलहौजी के द्वारा चलाई गई नीति थी, यानी राज्य विलय नीति या डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स सिद्धांत को समाप्त कर दिया, नीति को समाप्त किया। तो दोस्तों अगर हम चर्चा करें तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक के कार्य आपके, लॉर्ड डलहौजी का और ये आपके कैनिंग, इनको, इनके द्वारा किए गए कार्यों को विशेष ध्यान देना है। लॉर्ड मेयो के बारे में बात करें तो 1869 टू 72 तक, यानी अठारह सौ उनहत्तर से लेकर बहत्तर तक रहे। इनके महत्वपूर्ण कार्यों में इन्होंने भारत में जनगणना की शुरुआत कराई, यानी 1871 में पहली बार भारत में जनगणना की शुरुआत कराई, जिसका सर्वे आपका अठारह सौ बहत्तर में आया। तो ये जनगणना शुरुआत अगर पूछा जाता है तो अठारह सौ बहत्तर हम वहाँ पे लगाते हैं। भारत में पहली जनगणना कब हुई थी, तो अठारह सौ बहत्तर में। शुरुआत कब कराई थी, तो अठारह सौ इकहत्तर में कराई थी, इसलिए मैंने शुरुआत यहाँ पे लिखा है। क्वेश्चन अगर पूछे आपसे कि भारत में पहली जनगणना कब कराई गई थी, तो अठारह सौ बहत्तर में। किसने कराया था, तो लॉर्ड मेयो ने कराया था। नेक्स्ट, लॉर्ड लिटन अठारह सौ छिहत्तर से लेकर अस्सी तक रहे। रिचर्ड स्ट्रिची की अध्यक्षता में अकाल आयोग का गठन किया गया था। तो ये ध्यान रखना है, पहली बार अकाल आयोग का गठन किसने करवाया था, तो लॉर्ड रिपन ने करवाया था, रिचर्ड स्ट्रेची के अध्यक्षता में। नेक्स्ट, 1877 दिल्ली दरबार का आयोजन, महारानी विक्टोरिया का भव्य स्वागत, केसरे हिंद की उपाधि दी गई। तो ये याद रखना होगा आपको, महारानी विक्टोरिया को केसरी हिंद की उपाधि दी गई थी कब? 1877 में दिया गया था और दिल्ली में भव्य समारोह किया गया था। नेक्स्ट, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट 1878 के तहत भारतीय भाषा के समाचार पत्रों पर प्रतिबंध। तो ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, वर्नाकुलर एक्ट किसके समय में पारित हुआ था? तो आपको याद रखना लॉर्ड लिटन के समय में। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट क्या था? भारतीय भाषा में जो भी समाचार पत्र प्रकाशित किए जाते थे उस पर प्रतिबंध लगाया गया था। नेक्स्ट, सिविल सेवा परीक्षा की उम्र घटाकर इक्कीस वर्ष से उन्नीस वर्ष कर दिया था, यानी कम कर दी थी। नेक्स्ट चर्चा करें दोस्तों, लॉर्ड रिपन 1880 से चौरासी। पहला पॉइंट महत्वपूर्ण है, अठारह में स्थानीय स्वशासन की शुरुआत की। यानी क्वेश्चन पूछता है स्थानीय स्वशासन का जनक भारत में किसे माना जाता है, तो आंसर आपका हो जाएगा लॉर्ड रिपन। अठारह सौ इक्यासी प्रथम वास्तविक जनगणना, यानी विधि रूप से या कानून रूप से अगर हम जनगणना के बारे में बात करें तो अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन ने कराई थी। जनगणना का वीडियो आप देख सकते हैं, उसमें मैंने इसके बारे में चर्चा किया है। नेक्स्ट दोस्तों चर्चा करें, अठारह सौ इक्यासी में प्रथम कारखाना अधिनियम यानी फैक्ट्री अधिनियम बनाया। अठारह सौ बयासी में हंटर कमीशन यानी प्राथमिक शिक्षा सुधार हेतु हंटर कमीशन का गठन किया। नेक्स्ट अठारह सौ बयासी वर्नाकुलर प्रेस एक्ट की समाप्ति कर दी, यानी भारतीय भाषा में भी समाचार पत्रों का प्रकाशन अलाउ कर दिया। नेक्स्ट इल्बर्ट बिल विवाद अठारह सौ चौरासी के कारण समय से पहले त्यागपत्र दे दिया इन्होंने, यानी पिचासी तक इनका समय पिचासी तक था और चौरासी में इन्होंने दे दिया था। इल्बर्ट बिल विवाद हो गया था जिसमें इन्होंने समय से पहले इस्तीफा दे दिया था। नेक्स्ट चर्चा करें दोस्तों, लॉर्ड डफरिन अठारह सौ चौरासी से लेकर अट्ठासी तक। अठारह सौ पिचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई। अभी हम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के बारे में चर्चा करेंगे। ए ओ ह्यूम द्वारा भारत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई और ये सब सारी चीज़ें। नेक्स्ट दोस्तों चर्चा करें, लॉर्ड कर्जन अठारह सौ निन्यानवे से 1905 तक रहे। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904। दूसरा भारतीय पुरातत्व विभाग अधिनियम की स्थापना 1904। पुरातत्व विभाग की स्थापना पूछा जाता है किसने किया था, तो कर्जन ने किया था 1904 में। और इनका सिद्धांत भी बहुत पूछता है, फूट डालो शासन करो या फूट डालो राज करो की नीति अपनाते थे कौन, लॉर्ड कर्जन। और इसी के तहत इन्होंने क्या किया था, 1905 में बंगाल विभाजन किया था। तो बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है बंगाल विभाजन किसके समय में हुआ था, लॉर्ड कर्जन। बंगाल विभाजन कब हुआ था, तो 1905 में हुआ था। और इनका कार्य करने का जो सिद्धांत था, फूट डालो शासन करो, इस तरीके की नीति अपनाते थे। नेक्स्ट चर्चा करें, लॉर्ड मिंटो द्वितीय 1905 से 1910 तक रहे।
1906 में मुस्लिम लीग की ढाका में स्थापना करी आगा खां एवं सलीमुल्लाह खां के द्वारा। नेक्स्ट दोस्तों 1907 में कांग्रेस सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन हो गया, गरम दल और नरम दल दो भागों में बट गए। नेक्स्ट लॉर्ड हार्डिंग के बारे में, लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय का समय रहा 1910 से 16 तक। 1911 में राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित किया गया, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन पूछा जाता है कलकत्ता से दिल्ली राजधानी कब ले गया गया, तो 1911 में ले गया गया और 1912 में बनाया गया। वो समय कौन थे? लॉर्ड हार्डिंग थे, भारत के वायसराय। दूसरा कार्य 1912 में बंगाल विभाजन रद्द कर दिया गया। जैसे ही राजधानी दिल्ली बनाई गई वैसे ही बंगाल विभाजन जो लॉर्ड कर्जन द्वारा 1905 में किया गया था उसको रद्द कर दिया गया। नेक्स्ट 1916 में वाराणसी में मदन मोहन मालवीय द्वारा बनारस विश्वविद्यालय की स्थापना की गई, जो वर्तमान में बीएचयू के नाम से जाना जा रहा है, आप सभी जानते हैं। तो वो मदन मोहन मालवीय द्वारा 1916 में बनवाया गया था, जो उस समय लॉर्ड हार्डिंग थे। नेक्स्ट लॉर्ड चैम्सफोर्ड 1916 से 12 तक रहे। इनका जो समय रहा हमारा महत्वपूर्ण घटना 13 अप्रैल 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, जो अमृतसर में पड़ता है, आप सभी को मैं बता चुका हूँ और फिर से एक बार रिमाइंड कराता हूँ, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है। क्वेश्चन पूछा जाता है जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था, तो 13 अप्रैल 1919 में हुआ था। जनरल ओडायर द्वारा निहत्थे लोगों पर गोलियां चलवा दी गई थी, जो काफ़ी ही शर्मिंदगी कह सकते हैं कि काफ़ी ऐसी घटना थी जिसको इतिहास में कभी भी भुलाया नहीं जा सकता। वो जो घटना बनी वो जलियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से जानी जाती है, जो कई बार ऑब्जेक्टिव में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट दोस्तों चर्चा करें लॉर्ड विलिंगटन 1931 से 36 तक रहे। इन्हीं के समय में 1932 में इंडियन मिलिट्री एकेडमी जो देहरादून में स्थित है की स्थापना की गई। तो क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है इंडियन मिलिट्री एकेडमी कहाँ पर है, तो देहरादून में है। और कब स्थापित किया गया था, 1932 में किया गया था। तो इसके बाद लॉर्ड लिनलिथगो 1936 से 44 तक इनका समय। 14 जुलाई को भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित किया था इन्होंने। तो 14 जुलाई को भारत छोड़ो प्रस्ताव इन्हीं के समय में पारित करवाया गया था। नेक्स्ट 1 मई उन्नीस सौ उनतालीस को सुभाष चंद्र बोस द्वारा फॉरवर्ड ब्लॉक नई पार्टी की स्थापना की गई थी। तो क्वेश्चन यहाँ से भी दोस्तों महत्वपूर्ण बनता है कि उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने किस पार्टी की स्थापना की थी, तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी, या फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की, तो सुभाष चंद्र बोस ने की थी। और फॉरवर्ड ब्लॉक किसने गठित किया था, तो सुभाष चंद्र बोस। तो ये ऑब्जेक्टिव कुछ बनेंगे जो आप इसको कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों चर्चा करें लॉर्ड वेबल 1944 से 47 तक रहे।
22 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन का कैबिनेट मिशन भारत आया था। आप सभी को पता है कि कैबिनेट मिशन भारत कब आया था, 1946 में आया था, जिसके तहत तो भारत की स्वतंत्रता की चर्चा किया गया था कैबिनेट मिशन। नेक्स्ट दोस्तों चर्चा करें तो 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग ने सीधी कार्रवाई की कार्रवाई दिवस का आयोजन किया। यानी मुस्लिम लीग जो था वो अपना एक राष्ट्र का गठन करना चाहता था, यानी भारत से एक अलग प्रांत मांग रहा था, तो वो भी यहाँ पे चर्चा किया गया। मुस्लिम लीग ने सीधी कार्रवाई दिवस का आयोजन कब किया था? 16 अगस्त 1946 को किया था। उस समय वायसराय कौन था? लॉर्ड वेवल थे। नेक्स्ट 9 दिसंबर 1946 को सच्चिदानंद सिन्हा की अध्यक्षता में संविधान सभा का प्रथम बैठक बुलाई गई। तो आप सभी यहाँ पे देख रहे हैं धीरे धीरे क्या है, भारतीयों के लिए संविधान अलग से निर्मित करने के लिए और उन्हें स्वतंत्र करने की बात आ गई थी। और आगे चलकर लॉर्ड माउंटबेटन जब आते हैं तो वो क्या करते हैं, भारत को स्वतंत्र घोषित कर देते हैं। चर्चा करते हैं आगे। नेक्स्ट 20 फरवरी 1947 को प्रधानमंत्री Lord Element Attlee Labour Party, यानी हम कह सकते हैं उस समय जो हमारी ब्रिटेन में चल रही थी वो लेबर पार्टी थी, और उसी समय हाउस ऑफ कॉमन्स में 1948 तक प्रभुसत्ता भारतीयों के हाथों में सौंप देंगे ऐसा प्रस्ताव पारित किया गया। नेक्स्ट वायसराय हमारे बनते हैं लॉर्ड माउंटबेटन, जो 1947 से 48 तक ही रहते हैं, और इन्होंने क्या किया, माउंटबेटन योजना के तहत तो भारतीयों को स्वतंत्र कर दिया। यानी 3 जून 1947 को भारत विभाजन की माउंटबेटन योजना की घोषणा की और स्वतंत्र भारत के पहले अंग्रेज गर्वनर जनरल बने। नेक्स्ट इसके बाद श्री राजगोपालाचारी हमारे 1948 से लेकर 50 तक रहे, स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गर्वनर जनरल बने। तो ये याद रखना होगा आपको, क्वेश्चन अगर पूछता है आपका भारत का अंतिम वायसराय कौन था, तो लॉर्ड माउंटबेटन था। और फिर इसके बाद पूछता है भारत के, भारतीय वायसराय के लिए भी अगर पूछ लेता है तो भी आप आंसर यही देते हैं। तो जो भी कंफ्यूजन है वो सारे क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव मैं लगातार चर्चा करता रहता हूँ, कंफ्यूजन नहीं बनना चाहिए। आप जहाँ से वायसराय का, यानी हम कह सकते हैं गवर्नर, गर्वनर जनरल और वायसराय की वीडियो जहाँ से शुरू करेंगे, तीनों पार्ट्स देख लेंगे तो यहाँ से बनने वाले जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं वो सारे मिल जाएंगे। चर्चा करते हैं दोस्तों श्री राजगोपाला के अन्य कार्यों में। 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू होने के साथ ही भारत में गर्वनर जनरल का पद समाप्त कर दिया गया था, क्योंकि जैसे स्वतंत्रता घोषित करी गई थी वायसराय पद को समाप्त करना था, क्योंकि वायसराय क्या था, एक क्राउन पद था, यानी किसी राजा के द्वारा सौंपा गया पद था, और जैसे भारत स्वतंत्र होता है तो राजा का अधिकार खत्म हो जाता है। तो फिर पुनः क्या कर दिया जाता है, गर्वनर जनरल पद बना दिया जाता है। लेकिन जब भारतीय संविधान की बात हम करते हैं, जब हमारा संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हो जाता है तो उसके बाद क्या होता है, गर्वनर जनरल भी पद समाप्त कर दिया जाता है, और उसके बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद गणतंत्र भारत के पहले राष्ट्रपति निर्वाचित होते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों हमने सारे क्वेश्चनों पे चर्चा किया। उम्मीद करते हैं यहाँ से बनने वाले सारे ऑब्जेक्टिव आपको मिलेंगे। धन्यवाद।